भारत बनाम पाकिस्तान गोल्ड मेडल का मुकाबला है दोस्तों कुष्टी में पर्श के लेकिन प्रतिबा देखिए कि अपने अपने देश को रेप्रिजेंट करते हुए फाइंडल तक पहुंचे हैं ज्यादा गठीले ताहिर लग रहे हैं कम से कम इस एंगल से या यह एंगल ही ऐसा है अच्छा नवीन की क्या क्या कोभी है कृपा जी जो देखनी चाहिए लेकिन लेक अच्छा लग रहा है कि दोनों एक ही शैली के और एक ही प्रतिबा के रेस्लर है भारत के पिछले दोनों गोल्ड मेडल अकरेबन एक तरफा ही आये थे विनेश का भी और रवी कुमार दहिया का भी और जो लोग शिकायत कर रहे हैं कि हौकी कहा है तो दोस्तों अभी शेक नैन ने एक शुने की लीड वहाँ दिलवादी है वो अपडेट हम आपको देते रहेंगे यहां आप गोल्ड मेडल आता हुआ देखिए फिलहाल उसके लिए मेनद करनी पड़ेगी परन्तु ये मेडल का मुकाबला है इसलिए हम आपको जल्दी से हौकी से कुष्टी में ले आए हैं और ये पैशिव का इसारा पाकिस्तानी रेस्लर को हिदायत दे दी गई है कि आप एक्टिव करें हो जाएं आपको एक पैशिव मिल चुकी है डिफेंस की कोई जगे नहीं है कुष्टी में बगल में हाथ अच्छा फसा के रख रहे हैं लगातार केक रहे हैं और उसी के जोके के साथ दो अंक की बना लिए भारती पहलवान नवीन जो कि नेवी में कारे रत है बहुत ही बादरिन और फितले बंद का प्रियास नेवी के नवीन प्रभू अभी विसल बच चुकी है लेकिन वो टेक डाउन बहुत अच्छा था और जब इस तरह से दोनों पैर उठाए जाते हैं वहां रेसलर की क्या मंशा होती है क्रिपा जी रसलर की मंसा होती है कि किसी भी तरह उठा कर अगले हिस्से को पीट की तरफ डेंजर कर दिया गया लेकिन पकिस्तानी पहलवान ने बहुत अच्छा बचाओ किया तारीफ करनी होगी दोनों ही कत काठी में बराबर वजन में बराबर लेकिन कहीं न कहीं भारते पहलवान भ एक और ग्रिप मिले और ताहिर बच रहे हैं कि कहीं पैसिविटी जोन से बाहर ना उनको धकेल दिया जाए इसलिए बीचों बीच ले आए हैं कि आधा मिनट बाकी है अभी राउन नंबर वन में सर उंचा रखिए बिल्कुल उड़के कोच ने कहा सर उंचा रखिए नहीं तो रेफरी की नजर पड़ जाएगी दुरगटना घड़ जाएगी और मुझे लगता ताहीर का कहीं न कहीं स्टेमना काम है वो अगले तीन मिनिट का इंतियार कर रहे हैं कि ये ये राउन तो गया अगले तीन मिनिट में कुछ बहतर प्रदशन कर सकूँ इस टेमना को बचाऊँ अभी जादा ना उल्जू समर्थन पूरा नवीन के साथ है और लेग अटेक के ट्राई थी लवीन ने लेग अटेक होने नहीं दिया है ताहिर फिर से कोशिश कर रहे है पहला राउंड खपम हो चुका है गोल्ड मेडल का मुकाबला है कि सामने पड़े दो किलो लड्डू कब साफ हो जाते हैं पता ह कि नहीं चलता इसमें आप भी शामिल हो हम दोनों दो किलो लड्डू निफ्टा सकते हैं मैं एक खावंगा सर बाकी आपके आप पहलवान है आप कुश्टी करके वजन बराबर कर लेंगे मुझ से जीमी नहीं किया जाता और ना कुश्टी की जाती है चलिए कुश्टी करन क्या है नवीन को खेल भावना के साथ कुश्टी करें उंगली ना तोड़ें टकर ना मारें आप ग्रिप के साथ कुश्टी करें हौकी में भारत की एक शुने की लीड है साउथ अफरीका पर अभी शेक नैन ने स्कोर किया उसका अपडेट आपको मिलता रहेगा और फिलहा पता चलता है उनके नाम के सामने देखिए उल्टी गिंती चल रही है अगर 30 सेकिन में उनको पॉइंट नहीं मिला तो एक पॉइंट नवीन को अपने आप मिलेगा लेकिन नवीन कोशिश कर रहे है कि उस एक पॉइंट को छोड़िए मैं टेकनीक लगा के पॉइंट लेना कि दो पॉइंट प्लस एक पॉइंट एक डाउन के भी और एक पॉइंट वो पैसिविटी कभी पांच यूने से आगे भारत और क्या उल्टा सकते हैं नवीन भारंदाज एक और भारंदाज लगाईए नौ पॉइंट एक और भारंदाज लगाईए फिर गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल के नस्दीक हैं नस्दीक से चिपटने नहीं चाहिए नवीन को अभी भी काउंटर अटेक पर ध्यान दे तो निश्यत रूप से यह स्वांड पतक हमारा लगभग ते हो गया है तो अब बनाचूक नवीन तेड़ मिनट पुष्टी का दंगल अब नाचूक नवीन नौशूने की लीड एक पॉइंट और मिल गया दो पॉइंट की अगर एक और टेकनीक लग गई तो बारवांद गोल्ड मेडल सुनेश्चित हो जाएगा और ताहिर को पता है कि अब पॉइंट पे जीतना उनके लिए बहुत मुश्किल है उनके लिए एक ही चारा बनता है कि नवीन को चित करें पिन करें या फिर क्योंकि पॉइंट इतने ज्यादा है उनके लिए वापसी पॉइंट के इसाब से असंभव है क्या है सुनित कई बार खिलाड़ी सर लगाने लग जाता है और गुटने पर हात रखने लग जाता है तो यह निशानी है कि आपका स्टेमना कम है आपकी ठकावाट साब दिख रही है आप बचना चाहते हैं और आपके लिए यही काफी होगा कि टेकनिकल सुपेर्टी से मैं नहीं हरा अंको के अधार पर हरा बिल्कुल जब हार हो रही है तो थोड़ा उसको सम्मान जनक बना लिया जाए और अभी खड़े-खड़े अगर ताहिर बाहर निकल जाते त भारत को गोल्ड मेडल मिल जाता क्योंकि अगर स्टेंडिंग पोजिशन में आप अपने विरोधी को औरेंज पट्टी से बाहर ले गए तो एक अंक मिलता है और भारत को एक ही अंक चाहिए यह गोल्ड मेडल सील करने के लिए हाँ बहुत अच्छा अभी भी जटका दिया है नवीन ने लगातार प्रियास कर रहे हैं कि तक्नीकि शेष्टा के अधार पर ये मुकाबला खतम करें लेकिन मात्र 15 सेकंड बचे हैं ताहीर भी जानते हैं कि ये मुकाबला इसी स्कोर पर खतम हो जाए बिल्कुल वो नहीं चाहते कि टेक्निकल सुपिरियोरिटी की हार उनके नाम के सामने लिखी जाए गोल्ड मेडल आ रहा है नवीन ने भारत का बारवा गोल्ड मेडल पक्का कर दिया है कुष्टी में छटा गोल्ड मेडल भारत को मिला है भारत के नवीन ने पाकिस्तान के ताहिर कोहराया है 90 से एक तरफ अबाउट में और कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत के मेडल्स की संख्या अब 34 हो गई है जिसमें 12 गोल्ड मेडल हैं और 12 में से 6 गोल्ड मेडल हमारे रेसलर हमारे पहलवान लेके आए हैं बहुत बहुत मुबारक नवीन दूसरे राउंड में एक उनका जाए हैं